काई काउच विच शुभांकर में मैं शिमुल आज आपका स्वागत करती हूँ दोस्तों जब हमने इस शो की शुरुआत करी थी तब हमने यही सोचा था कि सिर्फ शिक्षा एवंग आजिविका की बात करेंगे लेकिन रोज मर्डा की घर्तिवी महिलाओ के उपर घरेलू एवंग कारियोशेत्र में होने वाला शोशन और अत्याचार में हमें वाके मजबूर कर दिया है कि क्या कोई शिक्षा के प्रती होते अत्याचार को सही ठहरा सकता है क्या किसी शिक्षा की पूर्ती, महिलाओ सम्मान के बगएर या कहे तो किसी नारी से कैसे वव्यार किया जाता है ये जाने बगएर पूरी हो सकती है मैं एक आत्मनिर्भर नारी हूँ उसी के साथ मैं एक मा हूँ, किसी की बेहन हूँ और किसी की बेटी हूँ और पुरुशों की द्वारा बनाए इस समाज की पिरिता भी हूँ मुझसे उम्मीद तो बहुत की जाती है कि मैं घर की देखभाल करू बच्चे समालू, साथ ससुर के प्रती सारा कर्तव करू और उसी के साथ घर की आर्थिक स्तिती को समालने के लिए नौक्री भी करू मेरे कमाय हुए पैसे तो बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन मेरे सरसे सरका पल्लू और विदेशी परिधान समाज को मेरे चरित्र पर चाड़ बाते करने का अधिकार दे देता है वही समाज जो एक पुरिश को दिना सोचे स्ट्री के उपर हाथ उठाने के लिए भी नजर अंदास कर देता है फिर वो पती ही क्यों न हो जहां एक तरफ महिला शशक्ति करन के उपर हजारों कार्यक्रम किये जाते है वही सरकों पर अधवा कार्यस्थल पर महिलाव के साथ होते मानसिक अधवा शारिरिक अत्यचार की घटनाएं कम भी नहीं होती दिखाई दे रिए दोस्तों मैं आज जाब से पूछना चाहती हूँ क्या आधोनिक शिक्षा बच्चों के मन में कोई मौलिग विचारधारा प्रदान करने में असमर्थ है आए इस एपिसोड में हम कुछ इन ही बातों पर चर्चा करेंगे और इसी चर्चा में हमें गर्व है कि हम करेंग काउच पर दो ऐसी महिलाव को आमन्तृत कर रहे हैं जो नारी शक्ती एवंग नारी स्वावला मन की प्रतिविम्ध है थैंक यू शिमूल वाकई आपने जो शुरुआत दिये सोचने वाली बात है क्या हम वाकई शिक्षित हैं क्या हम अपने आपको विक्सित कह सकते हैं क्या सिर्फ और सिर्फ तक्नी की विकास को ही हम अपना सरवांगिन विकास में गिन सकते हैं दोस्तों शरम आनी चाहिए जब अगर हम छोटी-छोटी बातों के लिए भी सरकार से उम्मीद लगाने लगें जहां पे हमें छोटी छोटी बातों के लिए बताया जाता है कि शौचाले बनाएं और शौचाले का प्रयोग करें इस तक के लिए एक ड्राइव चलाया जाता है हम किस समय में आ चुके हैं 2021 में बैठे हुए हम लोग जहां चांद में पहुचने का ख्वाब देखते हैं वहीं पे हमें बतारना पड़ता है कि कृप्या अपने घर में बैठी स्त्री को अपनी मा को अपनी बहन को अपनी वाइफ को एक ही नजर से देखें डॉमेस्टिक वाइलेंस को रुकना बहुत अनिवार्य है कि कौन सी शिक्षा की तरफ हम बढ़ना है अगर शहरों में भी आज के दिन भी विमेन क्राइम के अगेंस्ट में एक डिपार्टमेंट का होना अनिवार्य हो रहा है तो इसका मतलब सिर्फ एक ही है कि हम शिक्षि नहीं है हमें नहीं पता है कि माइलाओं के साथ किस प्रकाश से पेश आना है दुख होता है और शायद मैंने इससे पहले जित्ने वी एपिसोड किये हैं आज से ज़्यादा मैं दुख के साथ इस एपिसोड का प्रारम मैंने कभी भी नहीं किया है खैत जब हम बात करते हैं शिक्षा की क्योंकि करियर काउच पर बैटे हैं तो मेरी मजबूरी है कि मैं सिर्ष शिक्षा की बात करूं हलाकि मेरा अंतरमन ये कहता है कि मैं सबसे पहले तो विकास की बात करूँ, विक्सित होने की बात करूँ सबसे पहले मैं उस छोटे-छोटे समाजिक दायरों की बात करूँ जो आज भी हमें चिंतन करने से रोकता है एक महिला के साथ घर पे अत्याचार होता है तो शिर्फ इसलिए चुप रह जाती है कि लोग क्या कहेंगे, समाच क्या कहेगा और हम विक्स देते हैं, हम चांट पर पहुंचेंगे, बिल्कुल हमें बताना पड़ता है कृपया घर के आगे स्वच रखें और इस स्वच्छता के लिए का अभ्यान चलाना पड़ता है सरकार को ये छोटी सी बात हमको समझ में नियाती है एक बंद दुकान का दर्वाजा हमें अधिकार देता है कि वहाँ पर हम पान खाके थूग दे लेकिन हम विक्सित हैं, हम शिक्षित हैं मैं आप सबसे जानना चाहूंगा, पूछना चाहूंगा, क्या वाकई हर एक बात के लिए एक अभ्यान की ज़ूरत है हर एक बात के लिए आपको एक डिपार्टमेंट चाहिए, एक कंट्रोलिंग ऑथरिटी चाहिए अगर आप नहीं सोच सकते, तो आएए, मैं आपकी मदद करता हूँ दोस्तों, मेरे साथ आज स्टूडियो में मौझूद है मिस मंजरी उपाध्य है, और मिस रूचिता चौधरी मिस रूचिता चौधरी, इनके बारे में मैं बता दूँ यह लटनो डिस्ट्रिक की DCP है, for Crime Against Women अब बात यह है, कि जब हम बात कर रहे है Crime Against Women की तो सबसे पहले हमें सोचल स्ट्रक्चर को देखना पड़ेगा कि आखिर Crime Against Women है क्या तो हमारी एक तरह बैटे है मिस मंजरी उपाध्या जी मिस मंजरी उपाध्या जीजी विशा सुसाइटी की फाउंडर मेंबर है इसी के साथ यह मिशन शक्ती काउंसलिंग हेल्पलाइन की कोर बाड़ी मेंबर भी है और यह Crime Against Women at Workplace इसके उपर इनकी संस्ता जादा काम करती आ रही है तो मंजरी जी मैं पहले आपसे जानना चाहूंगा थोड़ा मुझे पहले बताएं कि मिशन शक्ती काउंसलिंग हेल्पलाइन इसका काम क्या है कफ पाउंड हुआ किस प्रकार से यह काम करती है जी थांक यू सो बच दरसल मिशन शक्ती अपने आप में उत्रप्रदेश की जो करेंड गवर्मेंट है योगी जी की उनका एक बहुत एंबिशियस प्रोजेक्ट है रिगार्डिंग विमन सेफटी तो मूलता उन्होंने एमिशन शक्ती में सुरक्षा स्वाबलंबन और सम्मान को स्थान दिया यह प्रोग्राम अगर आपको ग्यात हो तो 2020 का जो शार्दी नवरात था तब से शुरू हुआ और उसके कई फेजस चले फेस बन रहा जिसको ल नहीं होती है तो इसलिए अलग अलग डिपार्टमेंट के कलेक्टिव एफ़र्ट से फिर फेस तू स्टार्ट हो अब इस समय हम फेस त्री में चल रहे हैं अब हम जब बात करते हैं मिशन शक्ती कांसलिंग हेल्पलाइन की तो मिशन शक्ती पूरे उत्तर प्रदेश के लि को अभिशेक प्रकाश जी ने यह हल्पलाइन लॉंच करवाई थी जिसमें बेसिकली चार तरीके की जो हिंसा है या उससे जो पीडिक महिलाएं होती हैं उनकी कांसलिंग के लिए हल्पलाइन बनाई गई थी उसकी जो चार केटेगरीज थी उसमें पहला था दोमेस्टिक दूसरा था टीनेजर गर्ल्स या ओलेज गई गर्ल्स के साथ होने वाली जो जिसमी तरीके की छेट खानिया वगडर होती हैं समस्या तीसरा था जो ओल्ड एज विमन है उनको जो परिशानिया आती है उनके बच्चों से लोग ध्यान नी रखते है उस पे था और चौथा जो है डाट वस परटेनी तू सेक्च्चुल हरस्मेंट विद विमन एड वर्क प्लेस जैसा कि हम जानते हैं कि आज के समय में जैसे जैसे पेरेंट्स अपने बच्चों को और बच्चीयों को साथ में पढ़ा रहे हैं बहुत सारे पेरेंट्स का डिरेक्शन इस साइड भी है कि वह अपनी बेटियों को भी एंप्लॉय करना चाहते हैं साथ में लड़कियां खुद भी आगे निकल के काम करना चाहती है तो ऐसे में जब भी ऐसे सिट्वेशन होती है एक बहुत बढ़ा कंस्ट्रेंट होता है पेरेंस के दिमाग में कि घर से बाहर निकली बच्ची हमारी सेफ है कि नहीं है तो इस दिशा में ऐसी बच्चियां जो अपने वर्क प्लेस पे अपने कॉलेजिस में इनवस्ट्री में जो भी 18 प्लस विमन है वो कितना सेफ फिल कर पाती है उनके किसी भी तरीके के मनो वैज्ञानिक परामर्ष के लिए ये चौथा पॉइंट और मेरा जो पाटिसिपेशन है मिशन शक्ति कांसलिंग हेल्प लाइन में वो इसी फोर्थ पॉइंट को लेके है रिगार्डिंग वर्क प्लेस सेफ्टी ऑफ विमन उनके साथ किसी भी तरीके का सेक्चियल अब्यूस तो नहीं हो रहा है किसी तरीके का लांगिक भेदभा सब्सक्राइब अधरी जी रुचिता जी प्राइम टीवी पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं आपका से आप से जानना चाहूंगा कि मिशन शक्ति की बात हो रही है मिशन शक्ति कांसलिंग हेल्प लाइन एक हेल्प लाइन तो पहले से थी 10-90 भी था तो एक और एक कॉल सेंटर है एक इस्टैबलिश्मेंट पूरा सेट किया जाता है उसके बाद एक और स्टैबलिश्मेंट यह सारे स्टैबलिश्मेंट्स क्रिएट के जा रहे हैं फायदा कैसे मिल पार रहा है थांक यू आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है और देखिए मिशन शक्ति गॉवर्मेंट का एक बहुत देशी प्रजेक्ट है जो सरकार के लबखग तईस विभाग एक साथ मिलकर इसमें काम कर रहे हैं पुलीस है प्रशाशन है समाज के लगन है सिक्षा है स्वास्त है सारे विभाग है जो हमारी आधियाबादी महिलाओं को हमारी जोपनी आधियाबादी है उनके लिए कारे कर रहे हैं क्योंकि किसी भी समाज और देश का विकास सभी सम्मव है जब सभी दोनों वर्क महिला और पुरश समान रूप से उसके विकास में सहभागी हो इसी कारण इसने महिलाओं को, जुकि हमारे हाँ अभी भी विकास की प्रक्रिया में प्लस विकास की एक उच्चतर इस तर पर महिलाओं की संख्या बहुत कम है। इसका कारण यह है कि हमारा सामाजिक स्ट्रक्चर इस तरह का कुछ मध्यकाल से हुआ। प्राचीन कार्मी कान में तो महिलाएं विकसित थीं पर मध्यकाल आते हैं जिनको हम में अब इस समय डिसकस नहीं कर सकते उस कारण से महिला didnt इस विकास की गती में AND और समाज को सहयोग देने, राश्रकों से युग देने की गती में कहीं पीछे रहने हैं। उस संख्या में आगे नहीं आ पाई। इसी कारण हमारी प्रदेश के सरकार ने ये मिशन शक्तिकार के प्रानम किया। जैसा कि मंजडी जी ने बताया। इस मेहम फेस्ट्री 3.0 इसे नाम दिया गया है। उससे में चल रहे हैं। और महिलाओं के लिए उनके विकास की प्रक्रिया में आगे आने के लिए जो तेहीं में इशुज होते हैं। सुरक्षा यानि के सेक्यूरिटी उसी आत्मसम्मान एवं स्वावलंबन। इन तीनों को उसका मुख्य उदेश रखा गया है। और यहीं इनक करती की और उसी के तहर सारे विवाग काम कर रहे हैं। चुकि सुरक्षा पुलिस विवाग का दाइत्व है। उसके लिए हम लोग पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं। लखनोपुलिश कमिशनरीट में एक क्राइम अगेंस्ट विमेन एन सेक्यूरिटी एक डिसी पी जैसे हम बहुत सारे प्रोग्राम कर रहे हैं। साथ ही साथ गॉर्मेंट की जो बहु देशी और योजना हैं। उन में से हमारे हर थानों पर हेल्प डेस स्टाबलिश किये गये हैं। जहां महिलाहिय स्टाफ बैठता है। यदि कोई महिला थाने पर जाती है तो वह अपनी बात पर कृति कह सकती है कि आप सुएम लिखना चाहें। को लिख सकती है आप अगर नहीं लिख सकती है तो आप बताएंगी और वह खुद जो महिलाह स्टाफ है वहां पर वह उसको रइड़ डाउन करेगा और आपकी बात को सुनेएगा और आपको कौन्स उलकर करने के Phase 1 or Phase 2 क्या था? जिसमें लेकर आजाएंगे तो ये एक प्रक्रिया है जिसमें लगना है इसका 1st phase वा, 2nd phase गौर्मिन एसका 3 phases रानिंग जो 31 सम्बर तक चलेगा और ये चल रहा है इसमें इन तीन उदेश्यों को लेकर हम लोग चल रहा है इसी तरह हमारे हां security को लेकर pink patrols हमने हमारे हां चला या 112 के माध्यम से आए, पूली से स्टेशन से आए, किसी आफिसर के नंबर पर आए, तो हम लोग उस पे तुरंट एक्शन होता है और ये पिंक पेट्रोल पहुंचती है महिला को कंसूल करती है जैसे आवशकता है मेडिकल के ले ले जाना है या उनको उताने तक लाना है वह महिला को महां कंसूल करने के साथ साथ उसकी जो समस्यास को सुनती है और उस पर काले करती है इसे तरह आपने देखे होंगे शेहर में विंक बूथ बने हुए है जी ये से कई चौराओं पे बनाए गया इस प्रोजिक्ट है और इसे हंड़िड सौ बनने है अभी सबसे अभी सबस्क्राइब बनने की प्रक्रिया में है और इनमें भी महिलाहिय स्टाफ रहेगा यादि महिला गर से बाहर निकलती है उसे बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है अचानक कुछ शोदे गुजरते हैं च्छिता कशिय करते है उसके लिए पुलिस अस्टे क्या है नियर इस जो भी आपको पिंग बूद दिखता है आप वहां लागे शेल्टर ले सकते हैं पुलीस स्टाफ जो है उसमें महिला ही स्टाफ रहता है इसे अपनी बात बता सकती है उसमें आपको किस तरह की मदद पहुचानी है यह उनका निर्ने होगा बोल पर दिसाइड करेंगी आप फोर्स बुलाना है आपको थानी ले जाना है या एट वन से को कोई डिसीजिशन ल करना है तो इस इंपॉसमें आपको प्रॉब्लम हो जा सकती है तो मंजरी जी आगे मैं आप से जानना चाहूंगा कि आप लोग जब जब एज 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 आपको काम करते हैं तो आपने अभी तक शहर में या हमारे अब लखनों से जोड़े हुए जो ग्रामीन छेतर हैं वहां पर आपने किस प्रकार की महिलाओं के जो समस्या है आप कैसे रूबर हुए जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि हमने मुख्यत एक समस्या को आइटेंटिफाई किया और वो समस्या थी जि कामकाजी महिलाएं हुए तो जो कामकाजी महिलाएं हैं उनके जीवन को किस थरीके से आसान बना सकते हैं उनके वर्क प्लेस को सेफ करके हमने इस दिशा में सोचना शुरू किया और इस पे ही काम करना शुरू किया जो कि मैं एक लॉयर भी हूँ तो इस ही प्रक्रिया में म तो इसमें सिर्फ प्रिवेंशन ही नहीं, प्रिवेंशन, प्रोहिबिशन और रेड्रेसल ये पूरी एक पैकेज हम इसको माल सकते हैं, होलिस्टिकली, तो जब ये लौ मुझे पता चला तो मुझे लगा बिकॉज मैं अल्री लॉयर हूं, जितने भी सेक्शन्स हैं और धारा काम बढ़ाया जा सकता है, या महिलाओं कोई लाइफ को कैसे एजी कर सकते हैं, तो इस प्रक्रिया में मैंने खुच सर्टिफिकेशन किया, अगर आप Ministry of Women and Child Development में एक वेबसाइट है, अगर अगर उनके हाँ दस या दस से अधिक इंप्लाइट है, कि अगर उनके हाँ दस या दस से अधिक employees है, चाहें stayp報 Females हैं, उनके लिए mandatory है कि वह एक ऐसी committee का गठन करें, जिसको हम internal committee कहते हैं या आंतरिक प्रिवाद समिती कहते हैं जो महिलाओं के साथ उस कारिस्थल पर कारिरत हर महिला के साथ, किसी भी प्रकार का लेंगिक भेदभाव ना हो जोई छेर चाड़ ना हो इनकेस ऐसा कुछ होता है तो उसके रिड्रेसल के उस ग्रिवियांज को सेटल करने के लिए इंक्वाइरी के लिए काम करती है या नहीं करती है किल सारे इसको follow करते हैं कि यही दरसल मुद्दे की बाट है अभी जितने कर रहे हैं lag दरसल wild person को जो करना चाहिए यही जो यात्रा है इस यात्रा पर लेकिट कॉर्पोरेट्स में फिर भी अवेर्नेस है लेकिन जनरली जो छोटे सेटप्स हैं बहुत सारे गवर्मेंट डिपार्टमेंट्स है जहां पर जो मैला है जो है वो छोटे-चोटे जगे पे जो क्वार्टेज इंडस्ट्री में जाके जो काम करती है तो पहले तो क्या उनको कै करके आप शिक्षित करते हैं कि उनको समझ में आए कि उनके साथ ऐसा एक हराश्मेंट हुआ है और उनके पास ऐसा कोई सेल की प्रावधान है जहां पर जाके अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं तो वह आप कैसे सिखाते हैं हमारा जो अभी तक का कारिक्षेत्र रहा है वह हम गामों को उतना टच नहीं कर पा रहे हैं उसके साथ में एक बहुत बड़ा मिथक और ब्रहम मैं तोड़ना चाहूंगी यहां पर कि हमें ऐसा लगता है कि जो शहर हैं और जो शहरी महिलाएं हैं और जो शहरी तबका है वहां पर काम करने वाले लोग हैं वो completely aware हैं चाहें चाहें वो शिक्षा की बात कर लीजे चाहें वो संसादनों की बात कर लीजे और चाहें वो अपने राइट के awareness के बारे में बात कर लीजे तो शुरू करना काम हमने शुरू किया शेहरी क्षेत्रों में कई government institutes में गए कुछ जगों पर अच्छा response पिला कुछ जगों पर ल के बारे में तो उन्होंने ना सिर्फ अपने जो उनकी पुलिस मेंबर्स हैं जितने भी कॉंस्टेबल्स हैं जितना भी स्टाफ है उनको तो एजुकेट किया ही किया उसके साथ में एक और step ahead she has taken वो ये किया कि मैम ने 10-10 थानों को identify करना शुरू कर दिया तो पूरे लखनो पर थानेदार से लेकि कॉंस्टेबल तक अगर अवेर रहेगा तो धीरे धीरे करके अवेर्नेस की ये चेन हमारी आगे बढ़ती जाएगी इससे और बड़ा फायदा ये है कि जब हमारे थानेदार अवेर होंगे तो उनके पास जैसे अभी तक हम ने जितनी वर्क्शॉप की हैं दो वर्क्शॉप समकर चुके हैं अब तक जिसमें 20 थाने कवर हो चुके हैं तो उन थानों से ये रिपोर्ट आए कि हमें जितने संस्तागत महिलाओं के साथ होने वाले लेंगी कुद्पिरन के केसे आते हैं चुकि हमें अभी तक इस लोगे बारे में जानकारी नही लेकिन इससे उनकी जॉब आसान ऐसे हो सकती है कि अगर उन्होंने वापिस भेज़ दिया कि आप एक बार पूछो तो कि आपके औरगनाइशन में आंतरिक परिवाद समीती इंटर्नल कमेटी बनी है कि नहीं बनी ये जानना इसलिए और जादा जरूरी है क्योंकि आंतरिक जो इंटर्नल कमेटी होती है उसके जो रिकमेंडेशन होती है जो पनिशमेंट्स वो देते हैं चाहें वो transfer कि हो चाहें वो salary cut का हो चाहें warning letters हो चाहें termination of job हो वो गररसल बाइंडिंग नीचर का होता है, तो आप सोचिए कि अगर एक थाने के अंतरगत कोई हजार वर्क प्लेसे हैं, और उन हजार वर्क प्लेसे में 800 के यहां भी थानेदारों की जब अवेरनेस हो जाती है और वहां पे इंक्वाइरी करते हैं, अगर हजार में से 700-800 कालस्थलों पे भी आंतरिक समिती बन गई और उसमें से इश्वा ना करें लेकिन कहीं किसी 10-20 जगह पे कोई ऐसे केसे आए, तो वो इंटरनली उनके पास एक ऐसी कमेटी है जो इस पूरे मैटर को हैंडल कर सकती है और पूरे मामले को सुल्जा सकती है, तवरित न्याय भी मिलेगा, और रुचिता ची मैं आप से जानना चाहूंगा कि आखिर यह तो बात हो गई, विमन हैरस्मेंट यह सेक्शुल हरास्मेंट वर्क प्लेस के आपने बात की है, एक कानून बना दिया जाता है, कानून रग दिया जाता है कि ताकि इन चीजों का प्रिवेंशन हो सकते हैं, ल अवेर्नेस प्रोग्राम्स होती हैं सब कुछ, लेकिन जैसे कि अभी मंजरी जी ने कहा कि जो रूरल एरियास में हैं, पहले तक पहले तो मालूमात पहुंचें, उनको बताया जाए, है ना, क्योंकि उन शेत्रों में ज्यादा तर यह जो क्राइम होती है, वो अंडिटेक् वर्क प्लेस की बात कर रहे हैं, लेकिन डॉमेस्टिक वाइलेंस का क्या, वो तो आज तक रुकने का नामी नहीं ले रहे हैं, देखे ऐसा है, डॉमेस्टिक वाइलेंस सोसाइटी से जुड़ा हुआ हुआ है, यह किसी ऑर्गराइजेशन की बात नहीं है, इसके लिए पह परिवार हुड़ परिठी सेुड़ परिडी बात नहीं है, लेकिंग माँ अचिक्षित है, यह साथ दुर्वेभार है।र बच्च्चे उस दुर्वेभार से उंकी मानसिकता बदल जाते हैं। गभी भी परिवार के वैल्यूस को एकसप्ट नहीं करेंगे, समाज के वैल्य माही को जिसकी धुरी महिला होती है। मा के एदगिर्ध ही परिवार गूमता है। कहते हैं माही पहली टीचर होती है, माही बच्चे को जर्म देती है, माही उसे भोजन, जीवन और सामान ग्यान देती है। तो यदि माही सुरक्षित नहीं है, तो आप किसी व्यक्ति के विकास के बारे में आप करतना नहीं कर सकते हैं और जो आधी आवादी पिछड़ गई इसी कारण से कि माओं पर इतना ध्यान नहीं दिया गया आज उसी ध्यान को देने के लिए ये सारी प्रोग्रेम्स किये जा रहे हैं और साथ ही साथ जो लौ है जो कारिकरम है इसके अलावा सबसे इंपोर्टन है एक अवेर्निस कारिकरम्स कि आप लोगों के बीच जाएं और उनको बताएं हम लोग सेमिनार, वेबिनार, डिसकेशन, नुकर नाटक, जाना गाउं में और ग्राम सभाओं के लोगों को इकठा करना पंचायत के लोगों से बात करना हमारे हाँ महिला जो पलिस कर्मी है, हमारे वर्तमार लीजीपी साहब ने महिलाओं के बीच सिस्टम शुरू किया है, जो आप पुरुशों के ही वा करते थे महिलाओं का बीट सिस्टम है जिसमें तीन चार गाओं की एक बीट बनाई गई है अग महिला कर्मी को उन गाओं में जाना है वहां की पंचायद घर पर एक कक्ष प्रमिशन चक्ति के नाम से एक कक्ष कर दिया गया है वहां जाकर उन महिलाओं की समस्याओं को जानना उन्हें अपने राइट्स के बारे में अवेर करना और कम से को शरम छोड़ सके हैं कि आपके क्राइम के बारे में बोलें बिल्कुल ये कानून है और इस कानून से आप लाब लेकर अपनी लाइफ को नॉर्मल सामाने रूप से जब एक परिवार के पुरुष को अपने विकास का अध काई कि युद है अपी भी आप लड़के को पढ़ रहे हैं तो लड़की को भी पढ़ाई ये लड़की जो जन्नी है कभी किसी पुरुष से जन नहीं लिया जिन नहीं हैsemble ूख मोई सोतन्त्र नहीं है उसका ही विकास नही常 है तो किसी का ब्मॵख से प्रुष जैसे आप हैं अब दिसक्रेशिन कर रहे हुए, आप लोगो की घर तक दिलों तक तुरंग जाते हैं। हमें समय रखता है बात करने में, हमें लोगों के कट्था करना हुता है। अगर आप इस तरह के प्रोग्राम चलाते हैं तो यह बहुत बहुत आपका आभार होगा आप एक अपनी सामाजिक जम्मुधारी का निभा रहे हैं अपको में शुक्रिया अदा करती हूं साथ इस साथ उमीद करती हूं कि आपनों इस तरह के awareness प्रोग्राम चलाकर लोगों को ये बताएं कि यदि लड़के को पढ़ने का अधिकार है तो लड़की को भी उतना ही अधिकार है यदि लड़की के लिए कुछ निर्योग इताएं है कि उसे समय से घर आना है उसे सीमिस संसादनों का उभियोग करना है तो लड़की के लिए भी होना जाएं तो दुचिरा जी जैसे कि आप लोग जब मिशन शक्ती की बात करते हैं तो उसमें आपने तीन पॉइंट उठाएं तो मैं इसी पर आता हूं जब बात सेल्फ रिलाइंस की होती है और हम एंप्लाइबिलिटी की बात करते हैं तो आप इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं वेसि कि वो अपने स्वाभिमान और स्वावलमन की ओर सोच पाएंगे जो हम सेक्योरिटी की आपको जैसे बताया कि हमने हैल्प्लेस पिंक पेट्रोल पिंक बूत साथ ही साथ हमारे पिंक गश्त जैसे हम महिला बीच सिस्टम हमारा शुरू किया गया है यह सुरक्षित माहौल ब विकल सके और परिवार को भी एक नॉलिज हो ज्यान हो कि मेरी बेटी घर से गई हा तो सुरक्षित ही वापस आएगी फिंतना सारी वेवस्था ना इसकी सेक्योरिटी कि है, वो सुरक्षित ही वापसाएगी मैद बात आक्से फिर 2007 की करूंगा एहां सुरूप् पर्यसました करते हैं किस दिशा में हम बढ़ लें आपको क्या लगता है मिशन शक्ति सही दिशा में है बात सिर्फ हो रही है स्वावलंबन और जितने योजनाय मैं जान पारे हूं समझ पारे हूं और जितने अभ्यान ऐसे चलाई जा रहे हैं जिसके में किसी भी करीके से बेटियों को भी मुख्यधारा का हिस्सा समझा जाए जिसका एक बहुत-बड़ा बहुत इंपोर्टेंट पार्ट स्वावलंबन है तो यह बहुत सारी आसी योजनाय चलाई जा रही है जिनके थू महिलाय अपने लगों चोटे-चोटे स्थापित करके बहुत-बड़ी कमाई नहीं लेकिन अपने द्याने खर्च चलाने बर और उसके अलावा अगर उनके अंदर अच्छी है तो कई सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स उनके लिए कंड़ कराया जा रहे हैं और उसके थू फिर मिशन शक्तिक अंतरग्रत हां जी मिशन शक्तिक अंतरग्रत जी उसके अलावा कुछ योजनाय है जैसे कन्या सुमंगला योजनाय है जिसमें निव बॉर्ण ग देग कर graduation तक बच्ची आ के लिए अलग अलग age group की बच्च्ची के लिए अलग अलग sponsorship आ опять या scholarship क्या सकते है वो डेजाइन की गई है की جव जितनी जितनी इप सुम्नम को एक celebration माना जै लाई कि बोज संझा जा जाए तो कहीं हां तक यह उसका पार्ट है हमने अमारी Gramsabha य तो उस गामसरभा के साथ में हमने कई कैंप्स लगवाई और कई महिनाओं के लिए करना सुमंगला के फॉर्म्स फर्वाई जिनमें जो बेनिफिशरीज हैं उनको पैसे आने भी शुरू होगा है पंजर जी आप एक एंजियो से भी जोड़ी हुई है आपका एंजियो एंवा सब्सक्राइब करने के लिए ज्यादा काम आती है यहां तक पता चला कि आपकी जो एंजियो है वह मेंली शायद प्लांटेशन्स और ग्रीनरी को प्रोमोट करने के लिए ज्यादा काम आती है तो मुझे जरा बताएं इसके उपर हम लोग क्यों नहीं काम कर सकते हैं जी आपने बहुत ही अच्छा question दरसल किया है बहुत कम लोग आज के समय में ऐसे हैं जो environment और उससे related कामों को employment से associate कर सकते हैं एक छोटा से example मैं देने की कोशिश करूँगी जो people बाबा जिन से हमने द आज बारा पंदरा बड़े पेड होते हैं चायादार चाया वो बरगद है पीपल है पाकर है नीम है महुआ है आम है एक लाइन से हम देखिए कितने सारे ठेले वाले खुंचे वाले चाय बेश्टे वाले वो खड़े होते हैं अब अगर वो शेड वहां पे नहीं होती तो है वो उनका Employment Center नहीं है पहली चीज तो दूसरी यह कि जो आपने बोला कि लड़कियों को किस तरीके से हम इसमें यूटिलाइज कर सकते हैं यह इस वेरी मच पॉसिबल इसके लिए जितने NGOs हैं और जितनी भी ऐसी ओगनाइशन्स हैं जो CSR प्रवाइड कर सकती हैं I'm very sure कि लगनों में कम से कम आज के समय में चार से 5000-6000 ऐसे NGOs होते होंगे जो CSR की कैटेगरी करते होंगे तो अगर सही CSR डोनर और सही NGO पार्टनर्स आपस में कॉलाबरेट कर सकें और ऐसी साइट कर सकें चोटे-चोटे अर्बन फॉरेस्ट होगे चोटी-चोटी नर्सरीज हो कार कुछ मदद करती आपकी अभी तक तो नहीं अभी इसी जून में तीन सार कंप्लीट किये हूं तो इसलिए अभी तक गवर्मेंट फंडिंग का कोई रसोर्स नहीं हम जो भी करते हैं वो अपने सेल्फ और रसोर्स तो बिल्कुल मेरा अगला प्रश्न से जुड़ा बहुत खुबसूरती से उलोग काम करते हैं यह उनका अपना एक संस्था है उन्होंने अपने तरीके से बनाया उन्होंने खुद का जो स्वावलमन है वो अपने सामने रखके एक डिजाइन दिया और आज वो सक्सेस्फुली रन कर रहा है लेकिन ऐसे कितने विक्टिम से सके बात्स पैसेसे अटेक की नहीं है बाग दोमेस्टिक वालन्स की भी है वो महिलायें जो जाधा शिक्षित थैंए और दोमेस्टिक वालिंस की वजए से वो आज पतिंसे अलग रहा है उनको स्टैबलिश करने के लिए फिलाल गर्र्मेंट के पास मैं कोoi प्रोजेक्ट नहीं देखता हूं आपको नहीं लगता कि मिशन शक्ती का विस्तार कुछ इस प्रकार से होना चाहिए था जब हम विक्टिम्स को हम एक कर सकें उनको अगर हम सेल्फ रिलाइंड कर सकें तो कहीं न कहीं ज्यादा मदद कर हम साबित हो सकेंगे बिल्कुल आपको जानकारी शाय तो वन स्टॉप सेंटर पर रखा जाता है इचिकल सिखाए जाती है और उनको सेल्फ एंप्लॉइमिंट के बाद यदि वह अपने किसी उनके पास शैल्टर है जाने का अपना परिवार उनको आता है लेने वो जाना चाहती है तो वह जाती है अदर वाइस उनको सम्वासनी ग्रहों में भी रखफाया चाता है और सेल्फ एंप्लाइ करने के बाद भी वो किसी तरह की अब मदद चाहती है तो यह वन स्टॉप सेंटर कंटिन्यूस उनकी हेल्प करता है यह वन स्टॉप सेंटर लखनों में एक पहले से अभी चल रहा है दूस जो आशियाना थाना चेत है और यह जो आपने कहा कि इसके डोमेस्टिक वालेंस से जो पीडित हो गई वो महलाएं क्या करती है तो उनके लिए इन वन स्टॉप सेंटर पे विवस्ता है उस्टिता जी दरसल यह सवाल वहां पर और ज्यादा मजबूत हो जाता है हुता क्या है कि जब डोमेस्टिक व हैं साहस उठाती हैं और अन्तर वह अपने शादी को खतम करके वह बाहर निकल के कुछ करना चाहते हैं मुझे एक चीज मुझे अभी तक मुझे नहीं पता आंकडे आपके डिपार्टमेंट के पास कैसे हैं कि जो डोमेस्टिक वालेंस या जो हम बार-बार कहते हैं कि क्रा मुझे बताएंगे कि मिशन शक्ति के पहले और मिशन शक्ति के बाद या चलते हुए इस समय क्या डिफरेंस आप देख पा रही है कि अभी इतनी जानकारी नहीं है लोगों को जो पॉस्टे रिलेटर आपने सेक्सल हरिश्मेंट एट वर्क प्लेस की बात की है यह तो अभ पर लोगों ने अभी कमीटियां गठित नहीं की है बहुत सी जगहों पे कमीटी बनी दो साथ चार साल हो गए जो कमीटी के मेंबर्स थे वो ट्रांसफर भी हो गए रियॉगनाइज नहीं हुई कमीटी रिफर्म नहीं किया गया उसमें तो ऐसा है अभी इस पर काम करने के अभशकता है और इस पर किया जाना चाहिए इसलिए हम मंजरी जी के सायोग से इसका अवेरनेस प्रोग्राम चला रहे हैं और अपने लोगों को कह रहे हैं कि उनके थाना चेत्र में जितने भी इस तरह के और उनसे इस बारे में जानकारी करें कि कमीटी के एपसेंस में को क्लाकरे होता कि तो महिला क्या करें कि अथाने पर आप F.I.R. कट उस महिला को रिहाबली टेट होने के लिए यदी उस और इसेशन के जो इनको इन्वाल्व किया जाएगा तो इस अगर वह महिला रिहाबलेटेट नहीं भी हो पाती तो बाकि जो दूसरी महिला हैं वह त तो सुरक्षित होंगी क्योंकि देखें विक्टिम अन जो अक्योज है ये दो पार्टी हैं बट तीसरी पार्टी स्टेक होल्डर्स हैं जो उनकी सीनियर हैं जो बॉसे जो फांडर हैं उनकी वी जम्मेदारी है कि उनके अंडरकाम करने वाली महिला के साथ कुछ गलत हो रहा ह तो उनको रोकना चाहिए और ऐसे व्यक्ति को अपने इस तर से भी पनिश्मेंट देना चाहिए कि कल वो अगर लॉक कि किसी भी लैकुना से बच जाए तो वो इस लाइक ना हो कि कहीं उसे दुबारा जॉब मिले अगर डिपार्टमेंटल प्रोसीडिंग्स उसके साथ हो जाएंगी तो वो कभी इसका किसी जॉब लाइक नहीं बचेगा और इसका फिर मैसेज होगा कि अगर आप अपनी कलीक्स फीमेल कलीक्स के साथ मिस्भेव करते हैं उन्हें एक टूल की तरह या उन्हें एक एंट्रेइनमेंट का आप अपना इंस्रुमेंट समझते हैं तो तो एक मैसेज भी हो जाएगा तो बट नेश्रल मझे ऐसा लगता है कि तब यह रुकेगा इसलिए उस टेपार्टमेंट के जो ओनर है स्टेक होलडर है उनकी भी रिस्पोंसबिलिटी है और इंट्रिम कमीटी की माध्यम से हम पुलीस उनको भी इंवाल्व कर सकते हैं यद है तो उन्होंने क्या डिसीजन दिया यदि उन्होंने गलत दिया तो उन्हें भी परिश्मेंट मिलना जाहिए मजिरी जब अब तक हम लोग बात करते आ रहे हैं कि विमेंट सेवटी, विमेंट सेकूरिटी, क्राइम ads workplace उसका प्रिविंशन आपने पॉष के वारे में बात की प्रिवेंशन और सेक्ड़ियल हरेस्मेंटfish यजस सब बात हैं व्रक प्लेश की तो बात आ गई तो निन बच्छों के साथ वहां पर रगगिंग के थू से भी हरास्मेंट हो जाता है घई जगे कुछ प्रोफेसर्ज ओर इन आरेशमेंन में सामने आते हैं लेकिन कैटेग्रिकली कि निफ एक हर एक हरेस्मेंट को थो हमuzakahरास्मिंटे जेव्म तो इस बात को हम लोग कैसे समिक्षा करेंगे कि कौन सी चीज सेक्शुल हरास्मेंट है कौन सा नहीं है क्योंकि कम्प्लेंट्स आज के दिन में एक लड़की को कर कस के एक प्रोफेसर ने डांड भी दिया तो भी एक सेक्शुल हरास्मेंट लेकर पहुंच जाता है केस इन फैक्ट हम घड़पे सब्सक्राइब होते में बच्चों को ओ रREG घभ रहे होते हैं तो दर्सल्से के परेड़ साफ क्या लेगली कितने आवैर हैं डूसरा आइस स्याय होता है कि हम kit channel के through और सारे शासन और क्रशासन की उस belonging ही القữc and सारे Parents के रिड़क्विस्ट के लिए कुछ स्कूल से बच्चे आज कार जर्णिवर्ट ही करते हैं के बच्चे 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 को आज स्कूल आज करते मैं ऑच्चे के बच्चे 보통 उनके लिए पॉक्सों की ट्रेनिंग्स कुछ कॉलेजेज में होती हैं, कुछ में नहीं होती हैं. Now, my point is, कि जब बच्चा एकदम तयार है अपनी हाइर स्टडीज के लिए, जब वो कॉलेज में अडमेशन लेने वाला है, किसी उनिवस्टी में दाखिला लेने वाला है, उस समय पे बच्चों के लिए एक जनरल और प्रोग्राम, आपको बहुत ज़्यादा लीगल टर्म्स की यूज करने की वहाँ शायद जरूवत नहीं है, लेकिन बच्चा कम से कम यह जरूर जाने थ्रूप एरेंस और थ्रूप स्कूल्स इन कॉलेज़ेस, कि जैसे है वो 18 एर्ज की एज क्रॉस करती है, और जब वो अपने कॉलेज में यूणिवस्टी में अडमीशन ले रहा है, वहाँ पे उसके पास, एक गर्ल स्टूडेंट के पास सारे राइट्स ह करने के लिए कि वो sexually वहाँ पे हैरस तो नहीं होगी ना, सो इसके लिए क्या प्रोसीजर हो और ना चाहिए, क्या awareness देनी चाहिए, हमें यह बताने की जरूवत है कि go and ask कि हमारे कॉलेज में, while the time of admission itself, अगर एक कॉलेज में जाके admission के दौरान करीब 8-10 बच्चों ने बीट, मेल्स और फीमेल्स, यह हमारी आधियाबादी, अगर महिलाओं की है, तो पुरिशों की भी आधियाबादी है, और उनके साथ के साथ चलके ही हम successful हो सकते हैं, अगर एक कॉलेज जिसकी capacity 1000-2000 admissions की है, और उस कॉलेज में 5-6 बच्चों ने भी आके question कर दिया, do we have an internal committee in place, जो prevention, prohibition और addressal के उपर काम कर सकती है, sexual harassment of women at workplace पे, trust me, वो कॉलेज अगले 15-20 दिन के अंदर खुद पढ़ाई करेंगे, किसी या तो lawyer को hire करेंगे, and they will constitute an internal committee, बिल्कुल सही बात है, transformation की शुरुवात यहीं से हो जाने की जरूरत है, दरसल, हला कि यात्रा भी बहुत लंबी है, but I am sure कि जितने भी लोग देख रहे हैं, हमें सुन पा रहे हैं, वो अपने बच्चों को, अगर बच्चे सुन रहे हैं, तो वो खुद को educate कर रहे हैं, अगर एक boy student है, male student है, उसक कि अपर यह जिम्मेदारी ज्यादा है, कि वो अपने अंदर कमीटी फॉर्म करें, वो पहले सरीक से, लेकिन मैं चीज जानना चाहूंगा, मुझे बता ही, जैसे NCCS का में कारण उदेश ही यह था कि कम से कम डिफेंस की तरफ जो एक नॉलेज है, वो बच्चों में डाला कि उन्हीं हम लोग कर सकते हैं, कि उन्हीं सेल्फ हेल्प ग्रूप्स तैयार कर सकते हैं, और इसमें शायद मुझे लगता है कि एक पुलिस सेवा की यहां पर जादा ज़ुरात है, क्योंकि यहां सेवा की बात हो रही है, इंस्टिटूशनल ट्रेनिंग यहां पर चाहिए, क्योंकि इन एक्स का मिस्टिलाइजेशन भी हो रहा है, मिस्टिलाइजेशन इस प्रकास से हो रहा है कि अगर एक लड़का जो कि 18 साल के नीचे का है, और एक लड़की वो भी 18 साल के नीचे की है, उनके दोरान में कोई एक लड़ाई होती है, कोई बात होती है, और लड़ के साथ खड़ा होता है उस समय लड़के की सुनी नहीं जाती है ऐसा कई लड़कों को लगता होगा तो मुझे जरा बताएं इस प्रकास से तो कभी भी हम किसी भी पॉक्सो हो यहां मैं बात करूं अगर पौश की बात करूं ऐसे किसी भी कानून को हम कभी भी लागू नहीं कर तो यह मानिये देखिए और दंड नहीं बलके उन्हें सुधार के लिए भीजा जाता है। जिसे कही सुधार ग्रया के मतलब भी कि कहीं ना कहीं वह किसी क्रीमिनल उफेंस अगर किया है। इंवस्टिकेशन होता है, इंवस्टिकेशन में सिर्फ F.I.R. is not a complete F.I.R. होते ही चार्शिट हो जाएगा, F.I.R. is not a चार्शिट, इंवस्टिकेशन के द्वारान बहुत सारे प्रूफ देने होते हैं, प्रूफ मिलते हैं, अगर लड़की ने कहा और लड़का भी माइनर ह तो it is not so easy कि लड़के को चार्शिट कर दिया जाए, इंवस्टिकेशन होती है, तो यह तो माइनर्स की बात हो गई, आप मेजर्स की बात अगर करें, तो देखिए हम लोग बचों को, बच्चीयों को सिखाते हैं, what is good touch, what is bad touch, sexual harassment, वो bad touch वाला जो पार्ट है, that is, बढ़ने क कि अगर एक किसी educational institution के आप बात करें, coaching center में लड़की पढ़ने जा रही है, boy और girl बगल बगल बैठ रहे हैं, बात कर रहे हैं, आप बात करते करते किसी ने, यूँ अगर touch हो गया हाथ by chance, और या किसी ने किसी से कुछ बोरो कर लिया आपने हमारी pen, हमारी pencil या pen pencil फार दी, तो इसका मतलब ये sexual harassment नहीं हुआ, sexual harassment जब आप physically assault आप पर होता है, या ऐसे jokes करना कि लड़की बैठी है और आप cheap jokes या cheap movie किसी उस पर इस तरह से देख और दिखा रहे हैं कि लड़की को भी दिख जाए, उसको भी समझ में है, that is harassment, तो ये good touch, bad touch and what is harassment, ये तो देखे educational awareness की ही चीजे हैं, इसलिए वो internal committee होगी, वो जब अपनी committee का display करेगी, उसके norms भी display करने होंगे उनको, या हर कुछ-कुछ दिनों में awareness program हर institution को चलाने होंगे, जैसा हम मंजजी जी के सायोग से पुलीस में चला रहे हैं इस समय, कि लोग जाने कि क्या है sexual harassment, हर harassment sexual नहीं है, अगर मैं मेरा boss मुझे किसी काम को कहते हैं और वो काम में गलत करती हूँ, तो या है वो काम में गलत करती हूँ, तो या एसे चीजे आप media के थू करेंगे, which shows, which includes body, या ऐसे words बोलेंगे, जो come within the framework of sex. कि नाना पाटेकर उन्हें उन्हें sexually harassed किया था, hashtag me too बहुत बुरी तरीक से आग की तरह चारो तरफ फैला, इतने सारे me too के case आने लग गए कि क्या बताएं, इस दोरान में सबसे ज़्यादा बदनामी उन पूरुशों को उठाना पड़ा, जिनकी वज़े से एक महिला के करियर को challenge पड़ा, कहीं कहीं आपको नहीं लगता कि इसकी misutilization भी उसी स्तर पे हो रहा है, जिस तरीके से आपका sexual harassment की case देखिये, सबसे बड़ी चीज यह है कि जब कानून बनता है, भारत जैसे देश में तो उसका purpose एक बहुत बड़े ब्रॉडर मास को ध्यान में रखते हुए और वेलफेयर को उस मास के वेलफेयर को ध्यान में रखते हुए बता है, ठीक है? तो इससे लिए जब जो भी कानून बना उसका उसी तरीके से interpretation करके सेब मैनर में उसके लिए awareness campaigns लाया जाना बहुत ज़ादा जरूरी होता है और यहीं पर awareness campaigns का importance होता है दूसरी चीज़ एक question जो आपने किया कि मीटू के बारे में बोला और दूसरा बोला कि miss utilization of resources Now, जैसा मैं ने बताया कि जब पॉश के लिए committees बनती हैं किसी भी तरीके के sexual harassment के लिए workplace women के साथ में तो उन committees का उनके लिए कुछ अहरताएं निलहारे थे और उन अहरताओं के अनुसार उनको भी उस law के बारे में पूरी जानकारी होनी जरूरी है उनको यह पता होना चाहिए कि दरसल कौन सी categories में अगर crime हुआ है, sexual offense हुआ है तब ही उसको posh act में register किया जाएगा उसके ambit में वो तब ही आएगा जैसे there are four essentials, पहला तो यह कि complainant women ही हो सकती है, जैसा कि act के नाम से हमको समझ में आता है दूसरा essential यह है किसी भी offense के कुछ essentials होते है, posh act में register करने के लिए पहला essential है कि women should be the complainant दूसरा होता है कि harassment must have happened at the workplace, कारस्थल पर ही हुआ होगा, अब जो posh की committee बनी है उसको यह जानना जरूरी है कि कारस्थल की ambit में क्या क्या आता है वो transportation का mode भी हो सकता है, अगर company ने या organization ने mandate किया हुआ है कि आपको organization का ही transportation यूज करना है आपको travel के time में भी workplace माना जा सकता है और आज के समय में post covid time में, covid and post covid time में, जब everything has gone virtual तो virtual meetings के दौरां में भी कुछ ऐसे conducts ऐसे हो सकते है, which can be registered under posh आपको virtual meeting भी workplace में consider किया जाएगा तो दूसरा essential हो गया कि harassment की जगह है वो कारस्थल होनी चाहिए चाहिए वो चाहिए मॉल में जाके अगर सोचिए किसी senior से मुलाकात होती है कि वहाँ पर कोई बात हो जाती है कि उसको पॉश में लेंगे कि लिए जाने के लिए या out of your own personal relationship and friendship या goodwill अलग से मिलने गए थे तो अगर casual होता है तो वो पॉश के अमिट में नहीं आता है कि अपने कारस्थल पर जब जाने का कि यह करने से मेरे लिए आगे खत्रा हो सकता है मैं अगर ऐसा करता हुआ पाया जाओंगा और महिला ने इस कमिटी में कंप्लेंड कर दी तो वेरा करियर भी तबाह हो सकता है तो रिस्पेक्ट और रोजी रोटी हर किसी के लिए चाहिए तो क्या यह अब मेंडेट्री होने कर चला कि एक हैंड़ाउट सारे ऐसे संस्ताओं के पास होनी चाहिए जहां पर भी विमें एंप्लाइबलेटी है बिल्कुल होना चाहिए सर इंफाक्ट नॉट ओनली विवेर एवर एनीबडी कहीं पर भी एंप्लाइमेंट का नंबर 10 से जाधा है दस से कम के लिए लोकल कमेटी का प्रवेजन होता है लेकिन अभी हम सिर्फ इंटर्नल कमेटी की बात करेंगे जहां पर 10 या 10 से अधिक एंप्लोईज है और अगनेशन में नॉट एनीबडी और एवरिबडी कें गो एंड कंप्लेइन अंडर पाउच और चौथा एसेंशेल होता है कि ता है नेचर और हैसमेंट मस्ट बी सेक्शूल इन नेचर कुछ ना कुछ सेक्शूल कलर उसमें होना चाहिए अब सेक्शूल कलर में आई पीसे में जितनी भी भारती दंडर संहिता में जितनी भी चीजें डिफाइन की गई हैं सेक्चुल हरस्मेंट के फॉम में वो सारी चीजें आती है इसलिए जो पॉष की कमीटी बनती है उसे विजिलेंट होने की जरूवत है कि वो खुद भी जाने और अपने लोगों को अवेर भी करवाती रहे समय समय पे क्या सेक्चुल हरस्मेंट है और क्या सेक्चुल हरस्मेंट नहीं है जैसे भी मैम ने बताया कि कुछ हमने गलत कर द बस ने डाब दिया डाक्टर से में हो सकता है चार शब्द ऐसे भी बोल दिये जो हमें चायद नहीं अच्छे लगें प्लेजन लगें लेकिन क्या वो सेक्चुल हरस्मेंट हो जाएगा इसलिए संस्थाओं की जिम्मेदारी बहुत बड़ी है सर चाहें वो संस्थाएं हैं चाहें वो अगर हमारे स्टूडेंट से फॉर हायर एजूकेशन इस्कूल्स इस्कूल्स तो नहीं करेंगे 18 प्लस के लिए होता है मेजर्स के लिए तो जितने भी कॉलेजिस हैं उनसे मेरी हैंट पोल्ड रिक्वेस्ट है कि प्लीज इंटर्नल कमिटी अपनी बनाईए बहुत बहुत धन्यवाद आपनोंने समय निकाल के आप हमारे स्टूडियो पर आए और आपने आज शिक्षित किया हमें कि पॉष एक्जैक्ली है क्या पॉक्सों से रिलेटेट भी कुछ इंफॉर्मेशन आपने शेर की यह जो कोशिश हैं दोस्तों कि कोशिश से इतनी है कि male and female, मर्द और आउरत दोनों मिलके एक साथ एक संस्था में एक सुरक्षित धन 프로mber से काम कर सके हैं कानून सुरक्षा के लिए बनाए जाता है आपके और हमारे लिए बनाए जाता है और इसी को आपको मनवाने के लिए नहीं बलकि आपको इसके बारे में शिक्षित करने के लिए कि कानून है क्या इसलिए पुलिस ये भी एक काम करती है ये उनकी सेवाओं में से एक है तो बह आज की जो शिक्षा की बात थी यह बेसीकली हम लोग के अंदर शुरुवात से होनी चाहिए माता पिता को घर से निकलती बच्चों को समझाना चाहिए कि आपको दूसरों से पेश कैसे आना चाहिए बात यह नहीं है कि आपका बच्चा लड़का है यह लड़की है भदलता, सभ्यता यह अपने आप में एक दूसरे की इज़ट करने से आती है जब हम समझते हैं हम एक दूसरे के दारे को लांग तो नहीं रहें दोस्तों, यह सारी बाते जो होती हैं जो हम बार बार एपीसोड ईना सिर्फ यह आप तक बात पहुचाने की होती है कि बिसीकली शिक्षा है क्या, रास्ते पे थूख देना भी आपको अशिक्षित करार देता है गलत जगे पे गलत तरीके से बात करना भी आपको असिक्षित करार देता है जब शिक्षा की बात करें तो प्लीज याद रखें शिक्षा हर उस चीज़ से आती है जो आप देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं अपनी देखने, सुनने और समझने की शक्ति को सही रखिये और सोचिये अपनी समाज को कैसे बहतर बनाये जाए धन्य पाद झाल झाल झाल